इस वीडियो में हम देखेंगे कि आपने अप श्टॉक पर जो भी पैसे अर्ण किये हैं रेफर करके उस पैसे को विड्राओ कैसे करेंगे सबसे पहले आपको अपने प्रोफाइल पर क्लिक करना है एंड उसके बाद आपको अब रेफर अर्ण को सलेक्ट करना है जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हो आपके सामने एक नया इंटरफेस खुल के आता है इसके बाद आपको simply your earnings and referral पर क्लिक करना है जैसे ही आप इस पर click करते हो आपके सामने ये page आता है यहाँ पर आप देख सकते हो total cash earn कितना amount आपने earn किया है अब तक आप कितना withdraw कर सकते हो यह सारा कुछ यहाँ पर show हो रहा है अगर आप नीचे देखोगे नीचे क्या होता है तो इसमें देखो processing, pending और जो पैसे आपको मिल चुके होता है उसके सामने वो amount लिखा हुआ रहता है processing का मतलब यह है कि उसने form को submit कर दिया है और आपको उसके पैसे मिल जाएंगे pending का मतलब यह होता है कि उसने बस अपना email and phone number register किया है मगर वो अपने सारे documents अभी तक जमान नहीं किया है उसने तो वो पैसे अभी pending में है जब वो submit कर देगा तो वो processing में change होगा और उसके बाद पैसे आपको मिलेंगे तो फिर वो amount वहाँ पर लिखा हुआ आजाएगा अब देखते हैं आपने जो cash earn किया है उसे आप withdraw कैसे करोगे simply आपको screen उपर करना है take out पर click करना है and अब आपको जो amount withdraw करना है उस amount को simply आप यहाँ पर type करोगे जैसे मुझे 4000 निकालने तो मैं यहाँ पर 4000 लिखकर confirm पर click करता हूँ देखो request send हो चुका है यहाँ पर आप देख सकते हो active withdrawal का message आ चुका है नीचे और यहाँ पर यह बता रहे हैं कि आपको 4000 रुपय है वह मिलेंगे 3 working days में यानि Saturday Sunday को अगर आप apply करते हो तो वह दिन नहीं किना जाएगा क्योंकि वह working days नहीं है ठीक है तो आपको 3 working days के अंदर वह पैसे आपके account पर मिल जाएंगे जो account आपने upstock पर add किया हुआ होगा तो आज इस वीडियो में इतना ही अगर upstock से related आपको कोई भी doubt है तो मैंने upstock पे एक separate से पूरी playlist बनाई वी है जिसमें upstock से related बहुत सारे वीडियो हैं तो वह playlist आप चेक कर सकते हो आपको description में भी वह playlist मिल जाएगा तो आज इस वीडियो में इतना ही अगर अभी भी कुछ doubt है तो नीचे comment करके पूछ लेना मैं जरूर बताऊंगा thanks for watching have a good day